नवस्कार दोस्तों, मैं संतुस पटेल, स्वागात करता हूँ आपके अपनी यूट्यूब चैनल डिजिटल भंडार पर, आज की वीडियो में हम MS Word में लेविल बनाना सीखने वाले हैं, लेविल जो कि एक छोटी साइज का, स्मॉल साइज का इस्टीकर होता है, जिसे हम किस किसी envelope के उपर, किसी card के उपर, किसी letter के उपर paste करते हैं, मतलब चिपकाते हैं, आपने देखा होगा, अब जो letter या कोई card हमें मिलता है, हमें दिया जाता है, तो उस पर हाथ से नाम ना लिखकर एक label लगा होता है, मतलब computer से print किया गया, एक label उसके उपर paste किया जाता है, उस को बनाने की service provide करता है और mail merge option के द्वारा जो label बनाए जाते हैं वह हम दो प्रिकार से बना सकते हैं एक label वह होता है जिसमें हम अपना address multiple छोटे-छोटे sites के label में print कर सकते हैं मतलब यदि हमें अपना नाम और पता label में print करना है हमें अपनी information के छोटे-छोटे sites के label बनाने हैं तो वह label हम बना सकते हैं और दूसरा यदि हमें multiple users के लिए उनके address का label बनाना है तो वह भी हम बना सकते हैं जो MS Word software है वह हमें दो प्रिकार के label बनाने की सुविदा प्रदान करता है एक label में हम अपनी information को multiple small sites के label पे print कर सकते हैं और एक label में हम कई लोगों की जानकारी को multiple लोगों की जानकारी को अलग अलग label में print कर सकते हैं तो आज की वीडियो में हम दोनों प्रिकार के label को बनाना सीखने वाले हैं पहले हम सीखेंगे एक ही address के multiple label बनाना फिर हम सीखेंगे अलग-अलग address के multiple levels को बनाना तो चलिए शुरुआत करते हैं अपनी वीडियो का देखते हैं MS Word में एक address के लिए multiple level किस प्रकार तयार किये जाते हैं इसके लिए सबसे पहले हमें mailing step को select करना है mailing step को mailing step के अंतरगत हमें create section में labels नाम का option दिया जाता है levels आपको इस levels option पर click करना है जैसे ही आप levels option पर click करेंगे आपके सामने envelops and levels नाम का एक dialogue box आ जाता है इस dialogue box में आपको address type करना होता है जिस address के लिए आप level तयार करना चाहते हैं for example हमें अपने address के multiple small size के level तयार करने है यह option हमें एक ही address के multiple level create करने की सुभिदा प्रिदान करता है तो यहाँ पर हम अपना address देने वाले हैं यसे कि हमने यहाँ पर अपना address दिया है digital भंडार जो कि हमारे channel का नाम है दमो MP और यहाँ का हमने pin code दे दिया है तो यहाँ पर हमने अपना address एक बार type किया है इस address के हमें multiple level तयार करने है यहाँ पर हमें level से related कुछ settings को भी set करना होता है आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको level का preview दिखाया जा रहा है एक page पर आप कितने level बनाना चाहते हैं वह है level की size select करने के लिए आपको options पर click करना है यहाँ पर multiple level के size हमें दिये जाते हैं multiple type की level की size दी जाती है तो यहाँ से हम select करने वाले है 30 पर page मतलब एक page पर हम 30 level बनाना चाहते हैं यहाँ पर और भी option होते हैं एक होता है 30 पर page जिसमें level की height होगी 2.63 inch और बिर्थ होगी 1 inch मतलब यह vertical level बनेगा और यदि हम second वाला option select करते हैं तो इसमें level की height हो जाती है 1 inch और बिर्थ हो जाती है 2.63 inch मतलब यह एक horizontal level होगा तो हम इस size को select करेंगे और ok करेंगे इसके बाद हमें new document option पर click करना है जैसे ही आप new document option पर click करेंगे आप देख सकते हैं हमारे सामने automatic एक page पर 30 level बनकर आजाते हैं यह हमारे level कहलाते हैं small size के level अब हम इनका print out निकाल सकते हैं और इनको किसी भी envelope के उपर किसी parcel के उपर paste कर सकते हैं चिपका सकते हैं यह होता है label आप देख सकते हैं MS word ने यहाँ पर label के बीच में हमें थोड़ा सा space भी दिया है ताकि हम इनको आसानी से cut कर सकें यदि आपके system पर यह grid line 100 नहीं होती है आप देख सकते हमारे हर level के साथ grid line 100 हो रही है यदि यह 100 नहीं होती है तो आप layout टैप को select करें और view grid line option को on कर दें यहाँ से आप इस grid line को on भी कर सकते हैं और off भी कर सकते हैं यह grid line प्रिंट आउट में प्रिंट नहीं होती है के बल आपको short copy में display की जाती है आप देख सकते हैं control प्लस app 2 से जब हम print preview देख रहे हैं तो इसमें हमें grid line सोब नहीं की जा रही है यह होती है label यदि आप चाहते हैं हमें प्रत्यक level के साथ border भी print करनी है तो आप design tab को select करें design tab को select करें table option पर click करें border option पर और यहां से आप border में जाकर all border को apply करने अब आप जब इस level का print out निकालेंगे तो प्रत्यक level के साथ आपको border भी print करके दी जाएगी जिससे आप level को आसानी से cut कर सकते हैं अभी हमने एक ही address के multiple level बनाना सीखा, एक ही address के, एक address हमने fill किया था, और इस address के multiple level हमें बना कर दे दिये गए हैं, अब हम दूसरा level type सीखने वाले हैं, जिसमें हमारे पास multiple लोगों की जानकारी है, अब हम हर user का एक अलग-अलग level बनाना चाहते हैं, तो वह किस प्रकार से बनाया जाता है, इसके लिए हम MS Word में एक new file को open करने वाले हैं, new file को, जिस पर हम multiple labels को बनाना सीखेंगे, इसके लिए हमें mailing step को select करना है, mailing step के अंदर आपको अब select करना है start mail merge, start mail merge के अंदर एक option होता है labels, आप इस option को select करने, यहाँ पर सबसे पहले हमें label की size select करनी होती है, कि हमें एक page पर कितने label बनाने हैं, तो for example हमने वही option select किया है, 30 per page, मतलब हम एक page पर 30 label बनाना चाहते हैं, इसके बाद हम okay option को select करेंगे, अब देख सकते हैं, हमारे page पर हमें border so हो रही है, grid line so हो रही है, list select करनी है, जिनके हम label बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको पहले उन सभी लोगों का data, Excel पर या MS Access पर तयार करना होगा list के रूप में, हमारी list पहले से बनी रखी हुई है, तो हम select करेंगे, select recipients option को, इस option पर click करें, हमारी list पहले से बनी रखी है, तो हम select करेंगे, use an existing list option को, जो हमारा data है, जिसमें हमारे सभी लोगों की जानकारी है, वो रखी हुई है desktop पर, तो हम desktop को select करेंगे, यहाँ पर हमारी एक Excel की file इस data नाम से, जिसमें हमने एक work seat बनाई है, seat बन नाम से, इसको select करेंगे और ok कर देंगे, अपनी table की एक-एक field को insert करना है, हमारी table में पहली field है name, दूसरी field है class, तीसरी field है हमारी table में category, और चौथी field है हमारी table में city, हम प्रत्यक level में, चार field का data print करना चाहते हैं, यह table हमने पहले से बना कर रखी है, जिसमें चार field है, उस table को select करने के लिए हमने, select recipients option को select किया था, इसके बाद हमें, update level option पर click करना है, update level, जैसे ही हम update level option पर click करेंगे, प्रत्यक level में यही field हमारे सामने सो की जाएंगे, इसके बाद हमें finish and merge option पर click करना है, edit individual document पर click करना है, और ok कर देना है, कुछ ही समय में हमारे multiple users के level हमारे सामने बन कर आ जाते हैं, अब आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो पहला level बना है, वह है अजय का है, जिसकी class DCA है, वह है SC category का student है, और इसकी city है सागर, दूसरा level बन गया राजू का, जो की PGD से का student है, OBC category का है, सागर सिटी से है, तीसरा सुरेश नाम का student है, BCA class का है, जर्नल category का है, जवलपुर का है, तो यहाँ पर अब हमने जो level बनाए हैं, वह है multiple users की जानकारी को लेकर बनाए हैं, पहले हमने जो level बनाए थे, वह single address के लिए बनाए थे, और अब जो हमने level बनाए हैं, यह multiple information के लिए बनाए हैं, तो आप MS word में, दो परकार से level create कर सकते हैं, एक तो आप single address के लिए, अपने address के लिए level बना सकते हैं, दूसरा आप multiple users की जानकारी के लिए भी level तैयार कर सकते हैं, लेकिन multiple users की जानकारी पहले आपको MS Excel में, या MS Access में एक list के रूप में save करनी होगी, इस्टोर करनी होगी, उसी के बाद आप multiple users के level तैयार कर सकते हैं, तो आज की वीडियो में हमने MS word में, लेबिल को बनाना सीखा, single address का लेबिल, और multiple address का लेबिल, आप इसको practically use करके देखें, आपका कोई question है, कोई doubt है, तो comment section में जरूर पूछें, वीडियो पसंद आती है, तो वीडियो को like करें, जादा से जादा share करें, मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद,